हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर एट राशियों की तुलना प्रश्नावली 8.3 से क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, मैंने जमशेद से बारह हज़ार रुपये दो वर्ष के लिए छः प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर उधार लिए। यदि मैंने यह राशि छः प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार ली हुई होती तो मुझे कितनी अतिरिक्त राशि का भुगतान करना पड़ता। तो क्वेश्चन में ये दिया गया है कि मैंने जमशेद से बारह हज़ार रुपये साधारण ब्याज पर उधार लिए, ठीक है। अगर यही राशि मतलब बारह हज़ार रुपये अगर मैं चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार लेती तो मुझे कितनी अतिरिक्त राशि का भुगतान करना पड़ता है, यानी तो मुझे कितने एक्स्ट्रा रुपए देने पड़ते, ये बताना है। तो देखिए इसमें हम साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज निकालेंगे। तो सबसे पहले हम साधारण ब्याज निकालेंगे। तो देखिए साधारण ब्याज के लिए तो हम पहले साधारण ब्याज निकाल रहे हैं। तो देखिए साधारण ब्याज के लिए मूलधन कितना है, देखिए कितने रुपए उधार लिए मैंने, बारह हज़ार रुपये। तो मूलधन बारह हज़ार रुपये है और जिसके साथ प्रतिशत लगा वो दर होती है, तो दर कितनी है, छः प्रतिशत और समय क्या है, दो वर्ष। तो अब साधारण ब्याज निकालेंगे। तो देखिए साधारण ब्याज निकालने का फॉर्मूला क्या है, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे में सौ। तो देखिए मूलधन कितना है, बारह हज़ार, तो हम यहाँ लिख लेंगे बारह हज़ार गुणा दर कितनी है, छः प्रतिशत, तो छः लिख लेंगे, फिर गुणा समय कितना है, दो वर्ष, तो हम यहाँ लिख लेंगे दो बटे में सौ। देखिए दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगी। अब एक सौ बीस छः और दो को गुणा कर देंगे, तो इनको गुणा करने पर आएगा एक हज़ार चार सौ चालीस रुपये। तो साधारण ब्याज कितना है, एक हज़ार चार सौ चालीस रुपये। तो यानी जब मैं साधारण ब्याज पर बारह हज़ार रुपये उधार ले रही हूँ तो मुझे दो वर्ष बाद कितना ब्याज देना होगा, एक हज़ार चार सौ चालीस रुपये ब्याज देना होगा। तो ये तो साधारण ब्याज के लिए था। अब हम चक्रवृद्धि ब्याज निकालेंगे। तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज के लिए, चक्रवृद्धि ब्याज के लिए भी मूलधन बारह हज़ार है, दर छः प्रतिशत और समय दो वर्ष है। तो अब हमें चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए हमें पहले मिश्रधन निकालना होगा। तो हम पहले मिश्रधन निकालेंगे। तो देखिए मिश्रधन निकालने का फॉर्मूला क्या है, मूलधन गुणा ब्रैकेट में एक जमा दर बटे सौ की घात समय। तो देखिए मूलधन कितना है, बारह हज़ार, तो हम यहाँ लिख लेंगे बारह हज़ार गुणा ब्रैकेट में एक जमा दर कितनी है, छः प्रतिशत, तो हम यहाँ लिख लेंगे छः और बटे में सौ। फिर समय, समय कितना है, दो, तो हम यहाँ लिख लेंगे दो। अब देखिए छः और सौ ये दोनों दो से कट रहे हैं, दो तीय छः, दो पंजे दस और जीरो। फिर देखिए बारह हज़ार लिखेंगे गुणा एक जमा तीन बटे में पचास की घात दो।
फिर बारह हज़ार गुणा, अब देखिए पचास को एक से गुणा करेंगे क्या आएगा? पचास, फिर पचास में तीन जोड़ेंगे कितना आया? तिरपन, तो तिरपन और बटे में पचास की घात दो। अब देखिए तिरपन बटे पचास की घात दो का मतलब है कि तिरपन बटे पचास को हम दो बार लिखेंगे, तो बारह हज़ार गुणा तिरपन बटे पचास गुणा तिरपन बटे पचास। अब देखिए एक जीरो से ये एक जीरो कट गई, फिर इस एक जीरो से ये एक जीरो कट गई। अब देखिए 120 और 5 ये दोनों 5 से कट रहे हैं, पाँच एकम पाँच, इसे 5 से काटेंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच चौके बीस। अब देखिए ऊपर वालों को ऊपर वालों से गुणा करेंगे और नीचे वालों को नीचे वालों से गुणा करेंगे, तो ऊपर क्या है? चौबीस, तिरपन और तिरपन, तो इन्हें गुणा करने पर आएगा सतासठ हज़ार चार सौ सोलह और बटे में क्या है? पाँच। अब देखिए सतासठ हज़ार चार सौ सोलह को पाँच से भाग देंगे तो क्या आएगा? तो देखिए भाग देने पर तेरह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये बीस पैसे आएगा। तो ये तो मिश्रधन आया है। अब हम चक्रवृद्धि ब्याज निकालेंगे। तो चक्रवृद्धि ब्याज निकालने का फॉर्मूला क्या है? मिश्रधन माइनस मूलधन। देखिए चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए हमें मिश्रधन चाहिए होता है, इसीलिए हम पहले मिश्रधन निकालते हैं, ठीक है। तो मिश्रधन क्या आया है? मिश्रधन आया है तेरह हज़ार चार सौ तिरासी रुपये बीस पैसे माइनस मूलधन कितना है? मूलधन है बारह हज़ार। तो अब देखिए इन्हें माइनस करना है तो मैंने ये लिख लिया है, ठीक है, यहाँ पर। अब ये बारह हज़ार यहाँ लिख लेंगे, फिर दशमलव के नीचे दशमलव, यहाँ देखिए दशमलव के बाद दो अंक है तो यहाँ दशमलव के बाद दो अंक लिख, दो जीरो लिख देंगे, सॉरी। अब इन्हें माइनस कर लीजिए, जीरो में से जीरो गए जीरो, दो में से जीरो गए दो, फिर दशमलव, फिर तीन में से जीरो गए तीन, आठ में से जीरो गए आठ, चार में से जीरो गए चार, तीन में से दो गए एक, तो माइनस करने पर ये आ रहा है। तो चक्रवृद्धि ब्याज कितना आ रहा है? एक हज़ार चार सौ तिरासी रुपये बीस पैसे। तो जब मैं बारह हज़ार रुपये चक्रवृद्धि ब्याज पर दो वर्ष के लिए उधार ले रही हूँ तो मुझे कितना ब्याज देना पड़ रहा है? एक हज़ार चार सौ तिरासी रुपये बीस पैसे। अब देखिए क्वेश्चन उन्होंने ये पूछा है कि जब मैं चक्रवृद्धि ब्याज पर रुपये उधार ले रही हूँ तो मुझे कितनी अतिरिक्त राशि का भुगतान करना पड़ेगा, यानी जब मैं चक्रवृद्धि ब्याज पर बारह हज़ार रुपये उधार ले रही हूँ तो मुझे कितना एक्स्ट्रा ब्याज देना पड़ रहा है। तो देखिए जब मैंने साधारण ब्याज पर बारह हज़ार रुपये उधार लिए थे तो मुझे कितना ब्याज देना पड़ रहा था? एक हज़ार चार सौ चालीस रुपये। और देखिए जब मैं बारह हज़ार रुपये चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार लेती हूँ तो मुझे कितना ब्याज देना पड़ रहा है? एक हज़ार चार सौ तिरासी रुपये बीस पैसे। तो अब हमें क्या बताना है? ये पूछा गया है कि जब चक्रवृद्धि ब्याज पर मैं रुपये उधार ले रही हूँ तो मुझे कितनी अतिरिक्त राशि का भुगतान करना पड़ेगा।
तो जितनी अतिरिक्त राशि का भुगतान करना पड़ता तो ये पता करने के लिए हम क्या करेंगे, चक्रवृद्धि ब्याज में से साधारण ब्याज घटा देंगे। चक्रवृद्धि ब्याज कितना है? इतना। तो एक हज़ार चार सौ तिरासी रुपये बीस पैसे में से हम घटा देंगे साधारण ब्याज। साधारण ब्याज कितना है? साधारण ब्याज है एक हज़ार चार सौ चालीस रुपये। एक हज़ार चार सौ चालीस। अब इन्हें माइनस कर लीजिए। तब देखिए इन्हें माइनस करना है तो एक हज़ार चार सौ तिरासी दशमलव दो जीरो मैंने लिख लिया। अब एक हज़ार चार सौ चालीस यहाँ लिख लेंगे, फिर दशमलव के नीचे दशमलव, अब यहाँ दशमलव के बाद दो अंक है तो यहाँ दशमलव के बाद दो जीरो लग जाएगी। अब इन्हें माइनस कर लीजिए। देखिए जीरो में से जीरो गए जीरो, दो में से जीरो गए दो, फिर दशमलव, तीन में से जीरो गए तीन, आठ में से चार गए चार, बाकी चार में से चार गए जीरो और एक में से एक गए जीरो, तो क्या आया? तैंतालीस दशमलव दो जीरो। तो चक्रवृद्धि ब्याज पर रुपए उधार लेने पर जितनी अतिरिक्त राशि का भुगतान करना पड़ता, तैंतालीस रुपये बीस पैसे। तो जब मैं चक्रवृद्धि ब्याज पर रुपए उधार लेती तो मुझे तैंतालीस रुपये बीस पैसे एक्स्ट्रा देने पड़ते। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.